दोस्तों, ज़िंदगी जीने के लिए हम तरह तरह का चीज़ों को अपने साथ शामिल करते हैं। कई तरह का हम लोग ट्रायल एरर इस मेथड में भी आगे बढ़ते हैं। अल्टीमेटली गोल होता है या हमारी जो अचीवमेंट है वो है सेहतमंद रहना, बिना दवाई के, बिना ज़्यादा डॉक्टरों के पास दौड़ लगाए और अस्पताल ना जाए। कम से कम अगर हम लोग अस्पताल जाते हैं या बिल्कुल नहीं जाते हैं तो ये हमारा एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है। दूसरी बात है, रोज़ाना जो हमें तकलीफ़ होती है अलग अलग तरीके से, छोटे छोटे तकलीफ़ या फिर बड़ा तकलीफ़, किसी भी तरीके का पेन या कोई वाइटल अर्गन हमारा अफेक्टेड होता है, कोई जॉइंट हमारा अफेक्टेड होता है, कोई नसों में प्रॉब्लम आती है, इंटेस्टाइन की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ हमें आजकल कॉमनली होने लगा है, ब्लड प्रेशर लगभग सबको रहने लगा है, थकान एक आम बात है। ये सारी चीज़ों से हम लोग डेली सुबह से रात, रात से सुबह हमारी जंग चलती रहती है। और हम उसका शॉर्टकट ये निकाल लिए हैं कि टैबलेट मुंह में डालो एक और उसको खा लो तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कितना दिन, कितना दिन हम ऐसे कर सकते हैं? कहीं ना कहीं ये हमारा शरीर और हमारा मन दोनों को ही डैमेज कर देता है। हमारी जो लाइफ है वो एक बेकार और बड़ा स्ट्रेसफुल हो जाता है। कोशिश करो रोज़ाना एक रूटीन भरा लाइफ जियो, सुबह शाम ACUPRESSURE करो, और जो आयुर्वेदिक का ट्रीटमेंट है, नेचुरोपैथी का ट्रीटमेंट है, या जो हमने छोटा-छोटा टिप्स होम ट्रीटमेंट के लिए बताते हैं, इसको अगर अमल में लाओगे तो डेफिनेटली दोस्तों आपको लाभ होगी। सिर्फ सुनना नहीं है, करना है। आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है जो चीज़ें हम लोग पहले फेंक देते थे वो है पंपकिन सीड्स। यानी पंपकिन का इस्तेमाल होता था, सीड्स फेंका जाता था, मगर आज पंपकिन को चाहे फेंक दो मगर उसका सीड्स का ज़रूर इस्तेमाल करो। कहने का अर्थ यह है कि पंपकिन सीड्स इतना लाभकारी है आप सोच नहीं सकते। कुछ नुकसान भी है, आज वो बात भी बताऊंगा, मगर सही ढंग से अगर इस्तेमाल करोगे लाभ ही लाभ है दोस्तों। इतना सारा विटामिन और खनिज का ये स्रोत है कि आप अगर इसका इस्तेमाल सही क्वांटिटी के साथ लेते हो तो ज़िंदगी भर आप जवान रह सकते हो। आपका joint pain अगर है तो ठीक हो जाएगा, अगर नहीं है तो बिल्कुल होगा नहीं। नसों में अच्छा ताकत आएगा, आंख की रोशनी, स्किन का ग्लो, बाल झड़ना या फिर बाल जल्दी पक जाना, ड्राई हो जाना या फिर ग्रे हो जाना, ये सब समस्या दोस्तों नहीं होगी। साथ साथ अगर कंस्टिपेशन की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल दोस्तों ठीक हो जाती है, क्योंकि फाइबर इसमें दोस्तों बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। मैं सारी डिटेल्स अभी आपको बताऊंगा।
मगर आप ये चीज़ ध्यान में रखें कि जैसे जैसे क्वांटिटी बताऊंगा ऐसा क्वांटिटी आप लीजिएगा, सीजन के हिसाब से ही आप लोग को गाइड करूंगा। दूसरी बात है कि आप जब पंपकिन सीड्स लेते हो तो याद रखो पानी सफिशिएंट दोस्तों पीजिएगा, चाहे कोई भी सीजन हो, खास करके अभी जो समर सीजन चल रहा है इसमें कम से कम अगर पंपकिन सीड्स आप दिन में दो बार लेते हो तो आपका क्वांटिटी ऑफ वाटर जो है वो चार लीटर के आसपास होनी चाहिए, यानी बारह ग्लास से सोलह ग्लास के आसपास आपको पानी पीनी चाहिए, तभी ये बेहतर काम करेगा, ब्लड बनाने में भी हेल्प करेगा और ब्लड को प्यूरिफाइड करने में दोस्तों काफ़ी मददगार है। इससे दोस्तों एनर्जी का लेवल बहुत बढ़ जाता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर नहीं होता है इसको अगर हमेशा हम लोग सेवन करते हैं। शुक्राणुओं का क्षमता भी दोस्तों बढ़ती है, यानी शुक्राणु बढ़ती है। हार्ट हमारा हेल्दी रहता है और हाई ब्लड प्रेशर दोस्तों कंट्रोल होता है। दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट्स और हेल्दी फैट्स के अलावा कद्दू के बीज यानी पंपकिन सीड्स में अन्य कई पोषक तत्व दोस्तों पाए जाते हैं। कच्चे हरे कद्दू के अलावा पक्के हुए पीले कद्दू का भी काफ़ी सेवन लोगों ने बड़े चाहत के साथ करते हैं, लेकिन कद्दू के बीजों का भी सेवन किया जा सकता है। जैसे हम आपको गाइड करेंगे ऐसा आप इसको फॉलो करिएगा तो दोस्तों आपको बहुत फायदा होगा। ठंडाई और सलाद के अलावा कई प्रकार की मिठाइयों में भी कद्दू के बीज या पंपकिन सीड्स की प्रयोग किया जाता है। कद्दू एक बहुत ही गुणकारी, फायदेमंद और स्वादिष्ट सब्जियों में से एक है। कद्दू के बीजों को आप भूनकर, पानी में भिगोकर, अंकुरित करके, सलाद में डालकर या फिर सूप, स्वीट डिश वगैरह में डालकर भी दोस्तों खा सकते हो। इसे सुखाकर चूर्ण बनाकर भी सेवन किया जा सकता है। यह छोटे बीज कई गंभीर बीमारियों से दोस्तों हमें बचाता है, जैसे कि कैंसर, हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। ये बीजों का सेवन करने से आप डायबिटीज़ से भी दोस्तों बच सकते हो। इसके साथ साथ इसमें मौजूद पोषक तत्वों की क्या बात कहें, इसमें fibre, vitamin A, vitamin C, vitamin E, iron, carbohydrate, calcium, potassium, magnesium, niacin, riboflavin, zinc, folate आदि अनेक चीज़ें दोस्तों भरपूर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन ई का सेवन त्वचा और बालों के लिए दोस्तों बहुत ही फायदेमंद है। फाइबर से पेट और पाचन क्रिया दोस्तों दुरुस्त होता है, जिससे कब्ज की समस्या कभी नहीं होती है, अगर है तो खत्म हो जाती है। इसके साथ साथ यदि आप 100 ग्राम कद्दू के बीजों का दोस्तों सेवन करते हो तो शरीर में आपका 500 कैलोरी की ताकत आती है। यानी जो लोग जिम वगैरह करते हो तो दोस्तों उनके लिए बहुत ही लाभकारी है। याद रखें, अगर जिम करके आप आते हो, कम से कम 2-3 चम्मच अगर आप कद्दू का बीज सेवन करते हो तो आपका मसल्स वगैरह अच्छा बिल्डअप होगा और साथ में आपको काफ़ी ताकत भी दोस्तों मिलेगी।
वजन अगर किसी को बढ़ानी है तो आप क्वांटिटी बढ़ा के ले सकते हैं, मगर वजन अगर घटानी है तो लो क्वांटिटी यानी आधे चम्मच भुना हुआ इसका बीज अगर आप सेवन करते हो तो आपको बहुत लाभ होगी, आपकी वेट लॉस होगी, साथ साथ आपकी ब्लड प्रेशर लो होगी, डायबिटीज़, हृदय रोग वगैरह में दोस्तों बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके साथ साथ दोस्तों जो लोग प्रेग्नेंट हैं वो लोग को इसका सेवन से बचनी चाहिए। साथ में जो लोग डायबिटीज़ का दवाई वगैरह खाते हैं उनको भी कद्दू का बीज से नुकसान हो सकती है। इसका कारण यह है कि कई अध्ययनों में पाया जाता है कि कद्दू का बीज डायबिटीज़ रोगियों के लिए एक बेहतरीन स्नैक्स है, क्योंकि इसमें ब्लड शुगर को कंट्रोल करने की गुण पाया जाता है। खून में ये ग्लूकोज के लेवल को कम कर देता है और बहुत स्पीड से करता है। यदि आप डायबिटीज़ की दवाई वगैरह सेवन करते हो तो कद्दू का बीज अगर ज़्यादा परिमाण में ले लेते हो तो आपको हाइपोग्लाइसीमिया हो सकती है। इसलिए आप अपना हमेशा जांच करके उसी हिसाब से अपना क्वांटिटी को डिसाइड करिए। लो ब्लड प्रेशर जिसकी रहती है वो कद्दू का बीज ना खाएं, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो आपका ब्लड प्रेशर तुरंत अगर लो हो जाएगा तो आपको नुकसान हो सकती है, आपकी सर चकरा सकती है, यानी भटाई को या हेड ड्रिलिंग वगैरह हो सकती है। इसके साथ साथ अगर आप क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लेते हो, दो चार चम्मच एक साथ में लेते हो और आप उसको हजम नहीं कर पाते हो, तो इससे आपको पेट की भी समस्या हो सकती है। पेट में ऐंठन होना, मरोड़ होना, दर्द होना और इसके साथ साथ आपके लूज मोशन वगैरह दोस्तों हो सकता है। इसलिए आप कोशिश करें एक डेढ़ चम्मच छोटे चम्मच में ही खाएं और जब आपकी आदत बने तो आप क्वांटिटी थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। एक चीज़ दोस्तों याद रखो, हर एक चीज़ हमारे के लिए लाभकारी है और वही चीज़ हमारे लिए दोस्तों नुकसानदायक है। आपको लगता है कि मुझे लो एनर्जी हो रही है, हड्डी मेरी कमज़ोर हो रही है, हमेशा गर्दन दर्द, कमर दर्द, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस, ये सब आपका है, तो आप याद रखो अपना जो ऑफिस का टेबल है या अपना जो बेड है वहाँ पे ऐसे ये होता है पंपकिन सीड्स, इस तरीके से आजकल तो बाज़ार में मिल जाती है और ये हल्का सा भुना हुआ भी होता है और ऐसा होता है दोस्तों पंपकिन सीड्स। इतना अगर आप एक साथ में आराम से चबा के खा सकते हो, ऐसे लिए और बैठ के कोई काम कर रहे हो लेके इतना चबा के खा लिया, सुबह शाम दो बार खा लो। इससे दोस्तों जितना खनिज और विटामिन आपको बताया, मिनरल्स बताया, वो सारा मिलेगा। अदरवाइज जैसे मैंने बताया अलग अलग तरीके से इसका इस्तेमाल करने के लिए वो भी कर सकते हो, मगर सबसे बढ़िया है सुबह शाम छोटे चम्मच में एक एक चम्मच आप चबा के खा जाओ और उसके ऊपर एक गिलास दोस्तों पानी पी लो।
पानी पीना जरूरी है। पास में अगर पड़ा रहता है तो आदमी चबा के खा लेता है तो, और खाने में टेस्टी भी है, हेल्दी भी है। इस्तेमाल करो जिससे कि आपको दर्द वगैरह अगर हमेशा बॉडी वगैरह रहता है दोस्तों, आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा। साथ में आपको ताकत मिलेगी। दिन भर जो लोग थकान में रहते हो वो थकान दूर होगी और आप एक फुर्तीले बनोगे, एनर्जेटिक रहोगे। इससे और ज़्यादा दोस्तों क्या चाहिए, अंदर अंदर आपको ताकत मिलेगी। ऐसे हर एक, जैसे आप पंपकिन सीड्स है, अलग अलग और भी सीड्स हैं, इसके बारे में मैंने वीडियो अपलोड किया और भी आगे भी करूंगा। ऐसे टिप्स दोस्तों मैंने अपने किताब में भी बहुत सारा दिया हूँ। ये अंग्रेजी किताब है, इसमें ढाई हज़ार टिप्स हैं, आपको सबको हमेशा जैसे बताता हूँ। छोटी छोटी बातें आप घर में फॉलो करके आप अपना अच्छा हेल्थ बना सकते हो, अनेक बीमारियों को दूर भगा सकते हो और ये आपको अस्पताल से दोस्तों बचाएगा। ये अंग्रेजी है, ऐसा ही ये दोस्तों हिंदी है, ऑनलाइन अमेजन पे अवेलेबल है। आप ऑनलाइन अमेजन से तुरंत ऑर्डर करें, जिनके पास नहीं है वो अपने पास ला के इसका इस्तेमाल दोस्तों करें। एंड ऑफ द एपिसोड दोस्तों यही कहना चाहूँगा, पंपकिन का बीज जो है वो बहुत ही लाभकारी है, इसका भरपूर आप इस्तेमाल करें, क्वांटिटी को नियंत्रित रखें और गर्मी के समय में सफिशिएंट दोस्तों पानी पिएं। ठंड के समय में जैसे विंटर वगैरह होता है, बारिश वगैरह का समय है, क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा सकते हो। ये डिपेंड करता है किसकी हजम करने की क्षमता कितनी है। पोषक तत्व अगर पूरी पानी है तो कम क्वांटिटी से शुरू करें और धीरे धीरे दोस्तों क्वांटिटी बढ़ा सकते हो, मगर दो चम्मच से ज़्यादा की ज़रूरत आपको नहीं है, क्योंकि मैं अलग अलग और भी बीज बताता हूँ, आप मिला के भी बीज ले सकते हैं। मगर आपकी हड्डी अगर कमज़ोर है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो पंपकिन सीड्स आपको दोस्तों बहुत फ़ायदा देगा। और अगर आप डायबिटीज़ के मरीज हो और आप हाई ब्लड प्रेशर के मरीज खास करके हो, तो ये सीड्स आपको दवाई से बचाएगा। आप इसके साथ जैसे आप दवाई वगैरह लेते हो उसके साथ साथ ये भी चलाते रहो, आप देखोगे धीरे धीरे क्वांटिटी आपकी दवाई की कम होगी, फिर डॉक्टरों की सलाह लेके आप अपनी दवाई वगैरह बंद भी दोस्तों कर सकते हो। साथ में नमक दोस्तों कम खाएं या फिर नमक बिल्कुल छोड़ दें, इससे आपका ब्लड प्रेशर बिल्कुल 120/80 रहेगा और आप एक नॉर्मल लाइफ दोस्तों जी सकते हैं। इस पर भी मैंने वीडियो अपलोड किया हूँ। साथ में दो पॉइंट दिखा देता हूँ acupressure का। एक हो गया ब्लड प्रेशर का पॉइंट। हाई ब्लड प्रेशर अगर है तो यहाँ आप सुबह उठते ही तीस बार दबाइए इधर, और इधर दोस्तों दबाइए थर्टी टाइम्स। ये एड्रेनल ग्लैंड है, अट्ठाईस नंबर पॉइंट है। किताब को आज रेफरल इस्तेमाल कर सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों अगर डायबिटीज़ है, रिंग फिंगर के नीचे आप यहाँ पे दबाइए तीस बार और यहाँ भी दबाइए तीस बार, थर्टी टाइम्स। सुबह दोपहर रात अगर इस तरीके से आप दबा लेते हो तीस तीस बार के, तो आपको ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल करने में हेल्प मिलेगी और डायबिटीज़ आपका धीरे धीरे होकर कम होगा और ख़त्म हो जाएगी। यानी आप एक अच्छी लाइफ जी सकते हो। थोड़ा सा कोशिश दोस्तों करो, शेयर करो यार दोस्त के बीच में, सब्सक्राइब करो, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन बजाओगे तभी आपके पास वीडियो पहुंच पाएगी। मैं कई बार लोगों को देखता हूं सिर्फ सर्च करते हैं, देखते हैं, मगर इससे बात नहीं बनेगी दोस्तों। आप अगर जुड़े हुए हो, दो तीन काम आपको करनी होगी। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन बजाइए, यार दोस्त के बीच में शेयर भी करिए और किताब को आज रेफरल इस्तेमाल करके दवाई से दोस्तों बचें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।